रूटिंग हैक। तने या शाखा की कटिंग के तेजी से और गारंटीकृत जड़ के लिए ताज़ा एलोवेरा पत्ती का एक छोटा टुकड़ा लें और फिर उसमें कटिंग डालें। फिर पूरी चीज को मिट्टी में लगाएं। आपके द्वारा चुने गए पौधे के आधार पर जड़ें 10 दिनों के भीतर तेजी से बढ़ती हैं। मोमबत्ती हैक। मोमबत्ती मोम की कुछ बूंदों का उपयोग करके अपने पौधे के तने या शाखा काटने के ऊपरी कटे हुए छोर को सील करें। यह नमी वाष्पीकरण को रोकने में मदद करता है और इसके परिणामस्वरूप तेजी से जड़ होती है। खाद हैक। खाद बनाने के लिए कोई भूरा नहीं। फिर एक पेपर श्रेडर का उपयोग करें और तेजी से और गंध मुक्त खाद के लिए कटा हुआ कागज और कार्डबोर्ड का उपयोग करें और अपने खाद बिन में डालें। आसान टमाटर सपोर्ट। टमाटर के पौधों को अजीब तरह के मोड़ों से बचने और सर्वोत्तम फल देने के लिए समर्थन की आवश्यकता होती है। लोहे की धातु के तार के एक छोटे टुकड़े का उपयोग करके अपने टमाटर के पौधों का समर्थन करें। इसे यू आकार के लूप में बनाएं और फिर इसे जड़ों के पास डालें। एक स्ट्रिंग के एक छोर को इस पर बांधें और दूसरे छोर को शीर्ष पर कुछ समर्थन के लिए बांधें। फूलों के लिए केले के छिलके का उर्वरक। केले के छिलके वाली चाय बनाने के लिए केले के छिलकों के टुकड़ों को दो से तीन दिनों के लिए पानी में भिगोकर रखें। इस पानी को वन इस टू फाइव रेशियो में पानी के साथ पतला करें और अपने पौधों को पोटेशियम प्रदान करने के लिए अपने पौधों को पानी दें, जिससे पौधों में फूल बढ़ते हैं और फूल का आकार भी बड़ा हो जाता है। एंटी ग्रेविटी प्लांट सपोर्ट। पर्वतारोही यानी क्लाइमर्स और क्रीपर्स सब्जियों को उगाते समय उन्हें छह फीट से ऊपर की ऊंचाई पर न ले जाएं, बल्कि स्वस्थ विकास के लिए पानी और पोषक तत्वों के लंबी दूरी के परिवहन में सहायता करने के लिए पौधे को पहले ऊंचाई पर ले जाएं और फिर बढ़ते छोर को नीचे की ओर ढलान पर ले जाएं। यह आर्क ट्रेलिस बढ़ते पर्वतारोहियों या लता सब्जियों के लिए एक आदर्श समर्थन है। बालों से जड़ों तक। टमाटर के पौधे मिट्टी में जितना संभव हो उतना गहरा लगाएं। ये टमाटर के तने पर देखे गए छोटे बालों से बनने वाली जड़ों के घनत्व को बढ़ाने में मदद करता है और यह पौधे को मजबूत बनाता है और सर्वोत्तम उपज पैदा करता है। बड़ी पत्तियां। अपने मनी प्लांट में बड़े आकार के पत्ते प्राप्त करने के लिए एक मॉस स्टिक या नारियल कोय स्टिक का उपयोग करें और फिर हवाई जड़ों को उनमें बढ़ने दें। जब भी आप मनी प्लांट को पानी दें तो मॉस स्टिक अच्छी तरह से गीली करें। प्याज प्लस एलोवेरा रूटिंग एजेंट। प्याज और एलोवेरा जेल का इस्तेमाल करके पेस्ट बना लें। मिट्टी में बोने से पहले कुछ मिनटों के लिए पौधे की कटिंग को इसमें डुबोने से तेजी से और गारंटीकृत जड़ बनने में मदद मिलेगी। चम्मच प्रत्यारोपण। अपने छोटे पौधे को ट्रांसप्लांट करने के लिए एक चम्मच का उपयोग करें। चम्मच से खुदाई करके पौधे की जड़ों के नीचे जाएं और फिर बाहर निकालने के लिए पौधे की पत्तियों को पकड़ें, न कि तने को। ये पानी और पैर संचालन ट्यूबों को यानी जाइलम एंड फ्लोएम को नुकसान को रोकता है, जिसके टूटने की वजह से पौधे मर सकते हैं। कबाड़ से उगाएं। अपने अनानास मुकुट को कभी न फेंकें। बस नीचे की पत्तियों को हटा दें और तल को एक सप्ताह के लिए एक गिलास पानी में डालें और फिर इसे एक कंटेनर में बदली करें।
यह एक साल के भीतर फल देगा। अंडे के छिलके का पानी। एक अंडे के छिलके में लगभग दो ग्राम कैल्शियम होता है। जब आप अंडे उबालते हैं तो इस कैल्शियम के साथ साथ फास्फोरस का एक छोटा प्रतिशत पानी में मुक्त किया जाता है। इस पानी को फेंक न दें, लेकिन इसका उपयोग अपने पौधों को पानी देने के लिए करें जिन्हें बहुत अधिक कैल्शियम की आवश्यकता होती है, जैसे टमाटर और मिर्च, और साथ ही फूल वाले पौधे। सेलो टेप कीट फंदा। अपनी उंगलियों पर सेलो टेप को उल्टा लपेटें और एफिड्स, व्हाइट फ्लाई और मीली बग्स जैसे कीटों से संक्रमित पत्तियों पर छूने के लिए चिपचिपे हिस्से का उपयोग करें। चिकनी मिट्टी हैक। इस सरल हैक का उपयोग करके जड़ों से चिपचिपी या चिकनी मिट्टी को हटा दें। जब आप अपने पौधे को नर्सरी से लाते हैं और रिपोर्ट करना शुरू करते हैं तो अक्सर आप पाते हैं कि उन्होंने पौधे को चिकनी मिट्टी में भर दिया है। आप जड़ों को कुछ मिनटों के लिए पानी में भिगोकर जड़ों को नुकसान पहुंचाए बिना इस मिट्टी को हटा सकते हैं जब तक कि मिट्टी घुल न जाए। फिर आप इस पौधे को एक वेल ड्रेनिंग पॉटिंग मिश्रण में फिर से रिपोर्ट कर सकते हैं। रूट टीजिंग। एक नए कंटेनर में रिपोर्ट करने से पहले हमेशा अपनी जड़ों को लूज करने के लिए खुरदें। टॉयलेट पेपर क्लोनिंग हैक। अपने पसंदीदा पौधे को एयर लेयरिंग के समय पे तेजी से जड़ों का पैदा करने के लिए एलोवेरा और टॉयलेट पेपर का उपयोग करें। एस्पिरिन हैक। एयर लेयरिंग के दौरान तेजी से और बेहतर जड़ों का उत्पादन करने के लिए एस्पिरिन की गोली का उपयोग करें। एक 350 मिलीग्राम की गोली प्रति लीटर पानी में। फिर इस पानी को अपने पॉटिंग मिश्रण में डालें और फिर इसे तेज और घने जड़ गठन के लिए तने के चारों ओर लपेटें। हाइड्रोपोनिक क्लोनर तेजी से रूटिंग के लिए प्लास्टिक की बाल्टी और एक मछली घर पंप का उपयोग करके अपना खुद का हाइड्रोपोनिक प्लांट क्लोनर बनाएं। स्वस्थ जड़ें आठ दिनों के भीतर विकसित होती हैं। मुक्त कैल्शियम। अंडे के छिलके आसानी से विनेगर यानी सिरके में घुल जाते हैं और आपके पौधों को मुक्त कैल्शियम देते हैं। अंडे के छिलके का पाउडर बनाएं और फिर इसमें लगभग एक कप सिरका डालें और इसे अच्छी तरह से हिलाएं और फिर इसे एक घंटे के लिए छोड़ दें। फिर पानी के साथ वन इस टू हंड्रेड के अनुपात में पतला करें। फिर अपने फलों और सब्जियों में कैल्शियम की कमी का इलाज करने के लिए अपने पौधों को इससे पानी दें। सबसे सरल प्लांट क्लोनर। किसी भी कंटेनर का उपयोग करें और फिर पानी में ऑक्सीजन पंप करने के लिए एक या दो एक्वेरियम एयर स्टोन्स को अंदर रखें। ये पानी में किसी भी पौधे की कटिंग को तेजी से और गारंटीकृत जड़ पैदा करने में मदद करता है। व्हीलबैरो हैक। अपने बगीचे के सामान को स्थानांतरित करने के लिए कोई ठेला नहीं? चिंता मत करें, सबसे सस्ता विकल्प कपड़े का एक बड़ा टुकड़ा या एक पुरानी बेडशीट है। बस भारी वस्तुओं को इस पे लोड करें और इसे सबके साथ खींचें। रूटिंग के लिए एस्पिरिन। जब आप पानी में कटिंग का प्रचार करते हैं तो तेजी से और मजबूत जड़ विकास के लिए एस्पिरिन टैबलेट का एक छोटा टुकड़ा डालना न भूलें। बीज विभाजन चाल। धनिया के बीजों को लगाने से पहले उन्हें विभाजित करें। सैंडपेपर का उपयोग करें और बीज को कुचलने और उन्हें अलग करने के लिए कोमल स्क्रैपिंग दबाव लागू करें। इस तरह की भारी वस्तुओं का उपयोग करके उन्हें कुचल या नुकसान न पहुंचाएं। यह विशाल धनिया उगाने में मदद करता है। खुरचें और बोएं। तेजी से बीज अंकुरण के लिए सेब, चीकू वगैरह जैसे कुछ बीजों के कठोर बीज कवर को खुरचने के लिए सैंडपेपर का उपयोग करें।
हींग का उपयोग करके लीफ कर्ल वायरस का इलाज करें। 500 मिलीलीटर खट्टी छाछ लें। इसमें एक चम्मच या 5 ग्राम हींग पाउडर डालें और इसे अच्छी तरह से मिलाएँ। इसे एक या दो घंटे तक रहने दें। सबसे पहले इस घोल को छलनी करें, फिर पत्तियों के नीचे सहित प्रभावित पौधे पर अच्छी तरह से स्प्रे करें। लीफ कर्ल रोग को पूरी तरह से ठीक करने के लिए एक महीने के लिए हर तीन दिनों में एक बार इसे दोहराएँ। अंडे के छिलके का प्लांटर। बीज बोने के लिए आप अंडे के छिलके का उपयोग कर सकते हैं। ड्रेनेज होल बनाने के लिए सैंडपेपर के साथ स्क्रैप करें और फिर छेद बनाने के लिए एक पतली ड्रिलिंग बिट का उपयोग करें। कार्डबोर्ड अंडे की ट्रे का उपयोग बीज अंकुरण ट्रे के रूप में किया जा सकता है। आप सीधे कार्डबोर्ड के साथ अंकुर पौधे को मिट्टी में प्रत्यारोपित कर सकते हैं क्योंकि यह बायोडिग्रेडेबल होता है। चौक स्टिक्स। चौक रासायनिक रूप से कैल्शियम कार्बोनेट है। आप अपनी सब्जियों को लगाते समय मिट्टी में एक चौक स्टिक दफन कर सकते हैं। ये वास्तव में टमाटर, मिर्च, स्क्वैश, बैंगन और लगभग किसी भी सब्जी के पौधे जैसे पौधों के लिए अद्भुत काम करता है। मजबूत जड़ें। मजबूत जड़ों का अर्थ है बेहतर फसल के साथ एक स्वस्थ पौधा। पौधे के प्रारंभिक विकास चरण में बोन मील पाउडर या ऑर्गेनिक रॉक फॉस्फेट पाउडर जैसे फास्फोरस का स्रोत जोड़ने से मजबूत जड़ें पैदा होंगी और बेहतर फसल का उत्पादन होगा। बीज जीवन क्षमता की जांच। अपने बड़े बीजों की जीवन क्षमता की जांच करने का एक आसान तरीका उन्हें पानी के कटोरे में डालना है। यदि बीज तैर रहे हैं तो इसका मतलब है कि वे सूखे हैं और व्यवहार्य नहीं हैं। उन्हें त्याग दें और केवल उन बीजों का उपयोग करें जो नीचे तक डूब जाते हैं। कोई बगीचे दस्ताने नहीं। अपने बगीचे की मिट्टी या अपने पॉटिंग मिश्रण के साथ काम करने से पहले अपने नाखूनों को साबुन में खुरचें। ये बाद में आपके हाथों को आसानी से साफ करने में मदद करता है और गंदगी आपके नाखून बिस्तरों में प्रवेश नहीं करेगी। जानवरों से पीछा छुड़ाएं। बिल्लियों, कुत्तों, खरगोशों और बंदर जैसे कुछ जानवरों से पीछा छुड़ाने का सबसे आसान तरीका सिरका के साथ कपड़े के कुछ टुकड़ों को भिगोना है और फिर उन्हें अपने बगीचे के कुछ क्षेत्रों में रखना है। ये जानवर सिरका की गंध का सामना नहीं कर सकते और यदि आप कुछ दिनों के लिए इस प्रक्रिया को दोहराते हैं तो वापस नहीं आएंगे। इसी तरह कपड़े के एक टुकड़े में लिपटी हींग का उपयोग करने से इन जानवरों और यहाँ तक कि कुछ कीड़ों को भी रोका जा सकेगा। मैग्नीफाइंग लेंस। अपने पौधों के कीटों और कीड़ों की बारीकी से जांच और निदान करने के लिए एक मैग्नीफाइंग ग्लास का उपयोग करें और फिर तदनुसार उपचार का पालन करें। चाय उर्वरक। आप फूलों को बढ़ावा देने के लिए जैविक उर्वरक के रूप में फूलों के पौधों पर चाय अपशिष्ट या कॉफी अपशिष्ट का उपयोग कर सकते हैं। चाय अपशिष्ट खाद। तेजी से खाद बनाने के लिए अपने खाद बिन में इस्तेमाल किए गए चाय अपशिष्ट या इस्तेमाल की गई कॉफी जोड़ें, क्योंकि केंचुए उन्हें बहुत तेजी से पचाते हैं। बीज रिक्ति। आप छोटे बीजों के लिए सही बीज रिक्ति यानी स्पेसिंग कर सकते हैं, जैसे कि बेहतर दृश्यता और यहाँ तक कि अंतराल और बुवाई के लिए उन्हें टॉयलेट पेपर पर एक पंक्ति में फैलाना। आप बीज टेप या एक चौकोर बीज बोर्ड बना सकते हैं। यह विशेष रूप से छोटे गाजर के बीज को लगाने के लिए उपयोगी है और यह बेहतर विकास और कटाई में आसानी के लिए पौधे की दूरी भी देता है। अधिक पके हुए फल और सब्जियां। बगीचे की सब्जियां और फल जो अधिक पके हुए हैं, कीटों के लिए एक आसान लक्ष्य है। कीट वृद्धि से बचने के लिए जितनी जल्दी हो सके उन्हें हटा दें।
तेजी से अंकुरण। तेजी से अंकुरण और स्वस्थ रोपाई के लिए एक सरल है ये है कि रोपण से पहले कुछ घंटों के लिए अपने बीज को एप्सम नमक के घोल में भिगो दें, जैसे 100 मिलीलीटर पानी में आधा चम्मच एप्सम नमक। आप स्वस्थ परिणाम के लिए अपने बीज और रोपाई पर एप्सम नमक के घोल का छिड़काव भी कर सकते हैं। छोटा चुनें। आप पानी में डूबी एक छोटी छड़ी या टूथपिक के साथ बुवाई के लिए छोटे छोटे बीज चुन सकते हैं। मिट्टी को अम्लीकृत करें। गुलाब, हबिस्कस या हाइड्रेंजर जैसे एसिड लविंग पौधों के लिए हर 15 दिन में एक लीटर पानी में 5 ग्राम फिटकरी पाउडर का इस्तेमाल करें और इससे फूलों को बढ़ावा मिलेगा। लिटमस पेपर का उपयोग करके मिट्टी पीएच परीक्षण। पानी और मिट्टी को एक से एक अनुपात में मिलाएँ। लिटमस पेपर को डुबोएँ और अपने रंग कोडिंग चार्ट के साथ रंग का मिलान करें जो आपके लिटमस पेपर किट के साथ आया था। एक अनुमानित मिट्टी पीएच परीक्षण विधि। मिट्टी का नमूना लें और कुछ सिरका डालें। यदि बुलबुले आते हैं तो आपके पास एक क्षारीय मिट्टी यानी अल्कलाइन सॉइल है। क्या होगा यदि मिट्टी अम्लीय यानी एसिडिक है? बेकिंग सोडा एक या दो चम्मच डालकर मिट्टी में मिलाएँ। फिर डिस्टिल्ड वाटर के साथ मिट्टी बेकिंग सोडा मिश्रण को गीला करें। यदि बुलबुले आते हैं तो आपकी मिट्टी अम्लीय यानी एसिडिक है, क्योंकि मिट्टी में अम्लीय सामग्री बेकिंग सोडा जैसे क्षारीय सामान के साथ प्रतिक्रिया करती है। मुफ्त जैव बीज pot. Toilet paper cardboard roll को कभी न फेंकें, लेकिन इसका उपयोग अंकुर कप बनाने के लिए करें जो बायोडिग्रेडेबल हैं, जिन्हें जड़ों को परेशान किए बिना सीधे मिट्टी में लगाया जा सकता है। न्यूज़पेपर पॉट्स। आप कुछ अखबार के कागज रोल करके बीज पॉट्स बना सकते हैं और यहाँ तक कि यह भी बायोडिग्रेडेबल है, और इसी तरह आप सीधे पेपर पॉट के साथ मिट्टी में या एक बड़े कंटेनर में प्रत्यारोपण कर सकते हैं। मच्छर भगाने वाले पौधे। लेमन ग्रास, सिट्रोनेला, कैटनिप, तुलसी, गेंदा, नीलगिरी और कई अन्य पौधों को उगाने से मच्छरों को दूर करने में मदद मिलती है। हल्दी उपचार। आप अपने गुलाब की झाड़ी की छटाई के बाद गुलाब डाइबैक बीमारी के इलाज और रोकथाम के लिए अपनी रसोई से हल्दी पाउडर का उपयोग कर सकते हैं। सिलिका जेल पैकेट। इन छोटे पाउच को कभी न फेंकें। उन्हें अपने बीज कंटेनर में डेसिकेंट के रूप में उपयोग करें, जो आपके बीज जीवन को बढ़ाता है और उन्हें फंगस से बचाता है। आप इनका उपयोग bone meal powder, fungicide powder, rooting hormone आदि जैसे पाउडर और अन्य बागवानी सामान को संरक्षित करने के लिए भी कर सकते हैं। आसान है, बस कंटेनर के ढक्कन के नीचे की ओर सैचे को टेप कर दें। डीआईवाई पानी कैन. सोडा बोतल का आधार लें और इसे पीवीसी पाइप के एक छोर के आसपास रखें। इसे हल्के से गर्म करें। इसे सिकुड़ना चाहिए और खुले किनारे के चारों ओर दबाना चाहिए। कोई ग्लू की आवश्यकता नहीं है। एक पिन का उपयोग करें और बोतल के आधार में कुछ छेद करें। आरा ब्लेड का उपयोग करके पाइप के किनारे को एक कोण पर काटें। इसके बाद पाइप को इनलेट में डालें और इसे जगह पर रखने के लिए कुछ गर्म ग्लू का उपयोग करें। सुंदर लुक पाने के लिए इसे रंग दें। मिनी ग्रीन हाउस। तेजी से बीज अंकुरण के लिए मिनी ग्रीन हाउस या पॉलीहाउस के रूप में प्लास्टिक के डिब्बे या कंटेनर का उपयोग करें।
कृपया इन्हें मत मारिए। फूलों पर कीटनाशक छिड़कने से बचें। ये तितलियों और मधुमक्खियों जैसे लाभकारी परागणक कीड़ों को किसी भी नुकसान से बचने के लिए है, जो परागण और फलों के गठन के लिए आवश्यक है। कृपया लाइक करें, अपने बागवानी दोस्तों के साथ शेयर करें और प्रश्नों के साथ नीचे टिप्पणी करें। सब्सक्राइब कर लें यदि आप चैनल के लिए नए हैं। Happy gardening.